पर टीचर्स को रिस्पेक्ट तो मिलती है में रिस्पेक्ट हब में ब्रीशन में पैसा होता है पावर होती रिस्पेक्ट मिलती है पॉलिटिशन को फिल्म स्टाइल को कृकिट breeze को जन्स गेस्ट बनाया जाता है रिब्रेन कट्वायाएं जाते है कि कोई टीचर सिलेबरेटी हो और उनसे कुछ इनौगरेट करवा गया हो कभी देखा कि कोई टीचर किसी BMW या आउडी से आता हो धोती कुर्ता पहने पैदल पाउ में चपल और हाथ में छाता कि ये टीचर की छबी होती और सही भी है टीचर की जितनी सालरी है किसे कैसे तो बेचारे घट चलाते मिलते पता है कितना 25 और एक आंसर शीट चेक करने के 4 रूपय 25 पैसे कितने सवा 4 रूपय वो चवन्नी जो बंद हो चुकी है वो हम टीचर्स पर अब भी लागू है और ये पैसा स्कूल की तरफ से नहीं, गवर्मेंट की तरफ से आता है पहर वी इतनी महनत करने के बाद, टीचर्स हैब नो जोब सेक्योरिटी उन्हें कभी भी अचानक स्कूल से निकाल दिया जा सकते हैं इस ताट सो? कभी सर प्लास कहकर तो कभी इनके किसी को कोई मतलब नहीं है कि तीचर कितनी क्वालिफाइड है, कितनी इक्स्पीरियंस है बस पैसे कम देने पड़ जाए और उनकी जगें, अन्ट्रेंड, अन्क्वालिफाइड लोगों को रख लिया जाता है ताट्स वरी साड़ जोती, अन्त में आप क्या कहना चाहेंगी? मैं कुछ कहना नहीं चाहूँगी, मैं सिर्फ पूछना चाहूँगी, कि हाव किन एनिवान फगेड़ देटीचर्स? हमारे तरक्की पसंद देश के तरक्की पसंद लोगों को अपनी उस पहली टीचर का नाम तक याद है जिसने उन्हें ABC ली लिखना सिखाय या फिर दोका टेबल याद करवा KG से SSC और फिर कॉलेज तक कितने तीचर्स ने आपको अपने ज्यान के श्रोत में नहलाया लेकिन बदले में आपने उन्हें क्या दिया किसी ने कभी सोचा कि मैं अपनी टीचर को एक गुड मॉर्निंग, हाव यू मैम, हैपी न्यू येर का मैसिज भेज दू जैसे स्टूडन्स को ठीचर्स के ग्यान की ज़रत है